क्या आप जानते हैं कवीट या जिसे केथा भी कहते हैं उसे एक आयरवेदिक ओशदी की रूप में माना जाता है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ भावना और चटकारे विंजन में आपका स्वागत है फ्रेंज आज मैं आप लोगों के लिए लेके आए हूँ कवीट का जूस जिहां फ्रेंज ये गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छा जूस होता है तो चलिए इसे बराना शुरू करते हैं यहाँ पर एक कवीट को मैं इस तरह से तोड लूँगी देखिए फ्रेंज इस तरह से मेने से तोड लिया है और इसके जो अंदर का पल्प है उसे हम एक चम्मज की सायता से बाहर निकाल लेंगे यहाँ पर में ने जू कवीट का जो पल्प है वो पूरा इस तरह से चम्मज की सायतासे निकाल लिया है और एक बाउल में हम सारा जो पल्प है वो एड़ कर देंगे और अब इसके बार इसमें हम 1000 एमिल पानी डाल देंगे फ्रेंज अगर आप कवीड ज्यादा ले रहें तो पानी के मात्रा बढ़ा भी सकते हैं और इस पल्प को हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसे लगबग 20 मिनिट के लिए हम ऐसे ही रख देंगे ताकि जो पल्प है वो पानी में अच्छे से अब्जर्ब हो जाए फ्रेंज 20 मिनिट के बाद जो है हम पल्प को छान लेंगे ताकि इसके जो बीज है वो अलग रह जाए तो हमें इस तरह से से छान लेना है फ्रेंज कवीट जो है इसका जूस एक एनरजी बूस्टर की तरह काम करता है गर्मियों में तो आप यह जूस बना के जरूर ट्राई कीजिएगा यह सभी को बहुत पसंद आता है तो फ्रेंज यहां पर जो मैंने इसका पल्प है वो निकाल लिया है फ्रेंड्स कवीट गर्मे में बहुत ही आसानी से मिल जाता है तो आप ये जूस जरूर बनाकर ट्राई कीजेगा तो हमारा जो जूस है वो इस तरह से रेडी है और अब इसके बाद इसमें मैं जेग्रियेट करूंगी फ्रेंड्स आप चाहिए तो इसमें शकर भी डाल सकते हैं मैं यहाँ पर गूर्ड ले रही हूँ तो यहाँ पर मैं तीन चम्मच गूर्ड डाल दूंगी जूस में क्योंकि जो कवीट होता है उसमें खट्टा पन होता है तो उसमें कुछ मीठा एट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है और अब इसके बाद हमें से जेग्री डिजॉल्व होने तक मिक्स करना है तो पिरनस हमें जादा मीठा नहीं एट करना है अब थोड़ा सा ही इसमें गुर्ण या शक्र आपके अंशार डाल सकते हैं अब इसके बाद इसमें में जीरा पाउमरे डाल रही हूं थोड़े से पुदिना के पत्ते ले रही पूधिना से जीरा पावडर से इसक avis अच्छा आता है और इसके बाद में थोड़ा सा काला नमक एट कर रही हो और इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे फ्रेंज जीरा पाउडर, पूदिना और काला नमग से जो हमारे जूस का टेस्ट है वो और भी बढ़ जाएगा तो आप ये चीजे जरूर स्मेड कीजिएगा और इन सारी चीजों को मच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंड्स हमारे कवीट या जिसे केथा भी कहते हैं उसका जूस बनकर बिल्कुल तैयार है और यहां पर जो मैंने कवीट के जो छिलका था जो एक कटोरी के शेप में रहता है या बावल के शेप में रहता है उसमें जो है मैं सर्व कर रही हूँ हमारा जूस फ्रेंड्स ये देखने में भी बहुत अच्छा होता है इवन बच्चों को बहुत अच्छा लगता है इस तरह से हम प्रेजन करते हैं तो तो फ्रेंड्स हमारे कवीट का जूस बिल्कुल डेडी है अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलेगा और ठेज सारे चटकारे विदिनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और कमेंट में मुझे बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और बेल आइकन पर क्लिक करिएगा ताकि आपको मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें थैंक्यू झाल कि मेरे आपको में मुझे लवधिकेशनिल डिवण की दिएकर शचारे विबते वोगी क्लिक का विश्यों थैंक्यों प्रिप्ट्टारे वियक अबताओा इंक्ताम मुफ जख गिवधिक थैंक्यूरूर भीज़